हेलो दोस्तों, Era Education World में आपका स्वागत है। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एडवांस मैथ। एडवांस मैथ में जो आज मैं आपको टॉपिक पढ़ाऊंगी वो है GEOMETRY। जैसा आप सब जानते हैं कि एडवांस मैथ में हमारे चार टॉपिक है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, GEOMETRY और आपका मेंसुरेशन, ट्रिग्नोमेट्री और अलजेब्रा। तो आज हम GEOMETRY से स्टार्ट करेंगे। GEOMETRY के बाद मे बी मैं ट्रिग्नोमेट्री स्टार्ट करूँ, ठीक है। तो पहले मैं आपको इसके कंसेप्ट समझाऊंगी, उसके बाद मैं आपको जो RS AGGARWAL की बुक है उसमें जितने भी क्वेश्चंस गिवन हैं GEOMETRY के वो सारे सॉल्व कराऊंगी, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आपको बताती हूँ GEOMETRY में क्या-क्या पढ़ेंगे। टॉपिक्स जो हम GEOMETRY में पढ़ेंगे। पहले मैं आपको पढ़ाऊंगी लाइन एंड एंगल, क्यों? क्योंकि जब हम GEOMETRY पढ़ने जाने तो हमें पता होना चाहिए कि जो हमारी GEOMETRY है वो किस चीज़ से बनी है, उसमें किस चीज़ का क्या-क्या रोल है, ठीक है। जैसे लाइन एंड एंगल, GEOMETRY में हमारा चाहे ट्रायंगल हो, GEOMETRY में जो हम यूज़ करते हैं चाहे हमारा ट्रायंगल हो चाहे हमारे क्वाड्रिलेटरल्स हो, ठीक है, तो उन सब में हमारा किसका यूज़ होता है, लाइन एंड एंगल। तो आपको पता होना चाहिए कि लाइन क्या होती है और कितने टाइप की होती है, एंगल क्या होते हैं और कितने टाइप के होते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी फाइंड आउट एंगल, कि हम एंगल को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर ट्रायंगल गिवन है तो उसके एंगल्स को किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं, कोई क्वाड्रिलेटरल गिवन है तो उसके एंगल को किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं। फिर मैं आपको बताऊंगी कॉन्ग्रुएंसी एंड सिमिलरिटी, यानी कि अगर दो ट्रायंगल हमें गिवन है तो वो किस तरीके से कॉन्ग्रुएंस हो सकते हैं और किस तरीके से वो सिमिलर हो सकते हैं, यानी कि उसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, वो मैं आपको समझाऊंगी। उसके बाद है हमारा यूलर का सूत्र, या हम बोल सकते हैं आइलर्स फॉर्मूला, इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं, ये मैं आपको बताऊंगी कि एजेस और वर्टिसेस गिवन है तो हम उसमें साइड्स कैसे निकाल सकते हैं ये। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी पॉलीगन। पॉलीगन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें क्वेश्चंस आते हैं। इंटीरियर एंगल दे देगा आपसे, एक्सटीरियर एंगल पूछ लेगा, या आपको साइड दे देगा आपसे इंटीरियर एंगल पूछ लेगा, इसके बारे में बताऊंगी। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी सिमेट्री यानी कि समरूपता। हम स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। पहले मैं आपको बताती हूँ लाइन एंड एंगल्स क्या होते हैं और फिर मैं आपको इसके ऊपर क्वेश्चंस कराऊंगी, ठीक है। जैसे लाइन, अब हमारी जो लाइन है वो कितनी तरह की हो सकती है। देखो जैसे पहला पॉइंट तो मैंने आपको यहाँ पे लिखा है पॉइंट, ठीक है। तो पहला पॉइंट मैंने आपको क्या लिखा, पॉइंट। पॉइंट का मतलब क्या होगा, जैसे मैंने यहाँ पे ये क्लिक करा, ये मेरा क्या हो गया पॉइंट, यानी कि कोई भी बिंदु, ठीक है, वो हमारा क्या हो गया पॉइंट। अब हम बात करते हैं रेखा यानी कि लाइन। लाइन क्या होता है हमारा, जैसे मैंने ये यहाँ पे ड्रॉ करा है, ठीक है, तो ये मेरा क्या हो गया लाइन, रेखा, यानी कि जिसका ना कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता है वो हमारी क्या होती है रेखा, नो एंड पॉइंट, जिसे हम कहीं तक भी बढ़ा सकते हैं अप टू इन्फानाइट, ठीक है, जिसका कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता उसे हम क्या बोलते हैं रेखा, ठीक है। एक होती है हमारी किरण। किरण क्या होती है, किरण जिसका एक एंड पॉइंट होता है, ठीक है, यानी कि जैसे मैंने यहाँ से स्टार्ट करी है तो ये इसका क्या हो, अब ये मेरी आगे तक हम इसे चला सकते हैं, यानी कि एक हमारा एंड पॉइंट इसमें होता है। जबकि रेखा में क्या होता है, अगर मैंने ये लाइन बनाई है तो मैं चाहूँ तो इसे आगे भी बढ़ा सकती हूँ, चाहूँ तो इसे पीछे भी बढ़ा सकती हूँ, ठीक है। लेकिन रेखा किरण में हमारा कैसे होता है, जहाँ से मैंने स्टार्ट करी है उसके आगे फॉरवर्ड डायरेक्शन में हम उसको क्या कर रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है। अब अगली है मेरी रेखाखंड। रेखाखंड का मतलब क्या हो गया, जैसे मैंने आपसे बोला ड्रॉ आप फाइव सेंटीमीटर लाइन सेगमेंट, यानी कि एक पाँच सेंटीमीटर की लाइन सेगमेंट खींचो। इसका मतलब क्या हो गया, फिक्स हो गई, उसके जो दोनों पॉइंट है वो हमारे क्या हो जाता है, फिक्स, यानी कि हम बोल सकते हैं जिसमें दो एंड पॉइंट होते हैं वो हमारा क्या होता है, रेखाखंड या फिर लाइन सेगमेंट, ठीक है। जैसे मैंने ये बना दिया ए और ये हमारा क्या हो गया बी, और मैंने लिख दिया पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये मेरी क्या हो गई, फिक्स हो गई, पाँच सेंटीमीटर की एक रेखाखंड बना दी ए बी, एक उसका पॉइंट हो गया ए और एक उसका पॉइंट क्या हो गया बी, यानी कि रेखाखंड क्या हो गया हमारा, जिसके दो एंड पॉइंट होते हैं, जिसके दो अंतिम बिंदु होते हैं, वो हमारा क्या होता है, रेखाखंड। अगला टॉपिक है हमारा पैरेलल लाइंस क्या होती हैं, ठीक है। एक ये हो गई हमारी और एक ये। पैरेलल लाइंस हमारी समांतर रेखाएं वो होती हैं जिनके बीच की दूरी क्या होती है, समान रहती है, चाहे मैं उसकी स्टार्टिंग में नापूं, चाहे मैं उसकी दूरी मिड में नापूं, चाहे मैं उसकी दूरी एंड में नापूं, यानी कि इनके बीच की जो दूरी होगी वो क्या रहेगी, समान रहेगी। ये होती है मेरी पैरेलल लाइंस, ठीक है। जैसे हमारा रेलवे ट्रैक होता है तो उसके पटरियों के बीच की जो दूरी होती है वो समान रहती है, चाहे आप कहीं भी नाप लो, ठीक है। तो सेम ये हमारी पैरेलल लाइंस होती है। उसके बाद होता है कॉन्करेंट लाइंस, यानी कि समवर्ती रेखाएं। समवर्ती रेखाएं क्या होती है, जो एक दूसरे को किसी ना किसी पॉइंट पे क्या करती है, कट करती है, उन्हें हम क्या बोलते हैं, कॉन्करेंट लाइंस, ठीक है। उसके बाद है ट्रांसवर्स लाइंस। ट्रांसवर्स लाइन क्या होती है, जो हमारी दो पैरेलल लाइंस को क्या करती है, काटती है, वो हमारी क्या होती है, तिर्यक रेखा या ट्रांसवर्स लाइन, ठीक है। ट्रांसवर्स लाइन का कंसेप्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर दो पैरेलल लाइंस और उसमें एक ट्रांसवर्स लाइन गिवन होती है तो उसके ऊपर बहुत सारे हमारे क्वेश्चंस बनते हैं, जैसे alternate angle, vertically opposite angle, corresponding angles, वो सारे हम इसी कंसेप्ट से निकालते हैं कि अगर मतलब हमारी दो पैरेलल लाइंस है और उसे एक लाइन कट कर रही है तो उसे ट्रांसवर्स लाइन बोलते हैं, और उससे बनने वाले जो हमारे एंगल्स होते हैं उसके बारे में हम स्टडी भी करेंगे और उसके ऊपर क्वेश्चंस भी आते हैं, ठीक है। अब तो हो गया, अब मैं बात करती हूँ आपसे एंगल, ठीक है, कि हमारे लाइंस खत्म हो गए, अब हम बात करेंगे एंगल। जो हमारे एंगल्स होते हैं, एंगल हमारे कितने तरीके के होते हैं, जैसे हमारा एक्यूट एंगल होता है, स्ट्रेट एंगल होता है, रिफ्लेक्स एंगल होता है, ऑब्ट्यूज एंगल होता है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होते हैं, सप्लीमेंट्री एंगल्स होते हैं। ये क्या होते हैं मैं आपको ये बताती हूँ। देखो एक्यूट एंगल, एक्यूट एंगल क्या होता है, जो एंगल हमारा 90 डिग्री से क्या होता है कम, ठीक है। एक्यूट एंगल क्या होता है, जो एंगल हमारा 90 डिग्री से क्या होता है कम, वो हमारा क्या होता है एक्यूट एंगल, ठीक है। यानी कि जो ये मेरा थीटा है ये मेरा क्या होगा, लेस देन 90 डिग्री, तो ये मेरा क्या हो जाएगा एक्यूट एंगल, ठीक है। एक होता है मेरा ऑब्ट्यूज एंगल, जब मेरा जो ये थीटा है ये आपका क्या होता है ग्रेटर देन 90 डिग्री, जब थीटा आपका क्या हो जाए ग्रेटर देन 90 डिग्री हो और आपका लेस देन किससे हो 180 डिग्री से, 180 डिग्री से कम है और आपका 90 डिग्री से क्या है ज़्यादा है, तो ये आपका क्या होता है ऑब्ट्यूज एंगल, ठीक है। एक होता है आपका राइट एंगल, जब आपका एंगल कितने डिग्री का हो 90 डिग्री का हो, तो उसे हम क्या बोलते हैं राइट एंगल, यानी कि जो थीटा की वैल्यू है वो किसके बराबर है 90 डिग्री के, तो ये आपका क्या हो जाता है राइट एंगल, ठीक है।
उसके अलावा हमारा है स्ट्रेट एंगल। स्ट्रेट एंगल क्या होता है, जब थीटा की वैल्यू आपकी कितनी हो, जब थीटा की वैल्यू आपकी कितनी हो जाए 180 डिग्री, थीटा की वैल्यू आपकी कितनी हो जाए 180 डिग्री, तो उसे हम क्या बोलते हैं, स्ट्रेट एंगल या फिर लीनियर एंगल, ठीक है। उसके बाद है आपका एक है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल और एक है सप्लीमेंट्री एंगल। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल मतलब क्या होता है, जब दो एंगल का सम हमारा कितना होता है 90 डिग्री, उसे हम क्या बोलते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, ठीक है। सप्लीमेंट्री एंगल क्या होता है, जब हमारे दो एंगल का सम कितना होता है 180 डिग्री, तो उसे हम क्या बोलते हैं, सप्लीमेंट्री एंगल। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का मतलब क्या हो गया, पूरक कोण। सप्लीमेंट्री एंगल का मतलब क्या हो गया, संपूरक कोण, ठीक है। आगे समझ में, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल यानी कि दो एंगल का सम कितना होगा 90 डिग्री, सप्लीमेंट्री एंगल मतलब दो एंगल का सम कितना होगा 180 डिग्री, ठीक है। अब अब मैं आपको कंसेप्ट बताती हूँ जो मैंने आपको बताया था कि अगर हमारी तिर्यक दो पैरेलल लाइंस दे रखी है और उसमें तिर्यक रेखा दे रखी है तो उसमें आपके किस किस तरीके के एंगल बन सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मैं आपको एंगल का कंसेप्ट समझा रही हूँ। अब देखो सपोज मैंने ए और ये मेरा क्या हो गया बी, ए और बी दो पैरेलल लाइंस दे रखी है और ये कि मेरी तिर्यक रेखा दे दी एल, ठीक है, जो इन दोनों पैरेलल लाइंस को क्या कर रही है, कट कर रही है, ठीक है। अब आपको देखो उसमें देखना है इसमें कितने तरीके के एंगल बन सकते हैं। सपोज मैंने मान लिया angle one, angle two, angle three, angle four. उसी तरीके से मैंने यहाँ पे मान लिया ये है मेरा angle five, angle six, angle seven और ये हो गया मेरा एंगल एट, ठीक है। अब देखो एक ही लाइन के मतलब जो आपकी ट्रांसवर्स लाइन है उसके अपोजिट साइड जो हमारे एंगल बनते हैं उन्हें हम बोलते हैं ऑल्टरनेट एंगल, ठीक है। तो ऑल्टरनेट एंगल मतलब क्या हो गया, एकांतर कोण। इधर बताती हूँ देखो, ऑल्टरनेट एंगल जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, एकांतर कोण, एकांतर कोण, ठीक है। ऑल्टरनेट एंगल क्या होते हैं, एक ही लाइन के जो अपोजिट साइड बनते हैं, एक इधर और एक इधर, ये मेरा क्या हो जाएगा ऑल्टरनेट एंगल, ठीक है। अब ऑल्टरनेट एंगल दो तरीके से हो सकते हैं, एक तो मेरे क्या हो सकते हैं इंटीरियर और एक मेरे क्या होते हैं एक्सटीरियर, यानी कि जो मेरे अंत है कोण हो सकते हैं और मेरे क्या हो सकते हैं बाह्य है, ठीक है। ये दो तरीके के आपके हो सकते हैं, एक्सटीरियर यानी कि बाह्य कोण। इंटीरियर, अब देखो अगर मैं इस डायग्राम में देखूं इंटीरियर यानी कि जो पैरेलल लाइंस के अंदर बन रहे हैं और तिर्यक रेखा के अपोजिट साइड बन रहे हैं, जैसे एंगल फोर बराबर एंगल सिक्स लिख सकते हो, एंगल थ्री बराबर एंगल फाइव, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपके इंटीरियर एंगल्स हो जाएंगे। ये आपके कौन से एंगल हो जाएंगे, इंटीरियर एंगल, यानी कि ठीक है मैं क्या लिख सकती हूँ, एंगल फोर बराबर होगा एंगल फोर बराबर होगा एंगल सिक्स के, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, अंतः एकांतर कोण। उसी तरीके से एंगल थ्री बराबर होगा एंगल फाइव के, ये भी मेरा क्या हो जाएगा, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, यानी कि अंतः एकांतर कोण। अगर हम बात करते हैं एक्सटीरियर एंगल की, यानी कि पैरेलल साइड्स के ही हमारे कहाँ बने हुए हैं, ये पैरेलल साइड्स के किस में बने हुए हैं, अपोजिट साइड में बने हुए हैं, लेकिन बाहर की तरफ। जैसे मैं बोल सकती हूँ इस डायग्राम में देख के अगर मैं आपसे बताऊँ तो आप यहाँ पे क्या बोल सकते हो कि एंगल वन जो है वो बराबर है एंगल सेवन के, एंगल टू बराबर है एंगल एट के। तो यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, एंगल वन बराबर है एंगल सेवन के और एंगल टू बराबर है एंगल एट के। ये आपका क्या हो गया, एकांतर कोण यानी कि ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, अगर दो पैरेलल लाइन गिवन है और उसको कोई तिर्यक रेखा कट कर रही है। दूसरा हमारा इसमें आता है कोरस्पॉन्डिंग एंगल, यानी कि हमारे आते हैं संगत कोण, ठीक है। कोरस्पॉन्डिंग एंगल क्या होते हैं, जो दो पैरेलल लाइंस के बीच जो अंदर एंगल्स बनते हैं ये हमारे क्या होते हैं, हमारे कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं। कोरस्पॉन्डिंग एंगल का मतलब हो गया एक अंतः कोण और एक बाह्य कोण, ये दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं, वो हमारे क्या होते हैं, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं, ठीक है, संगत कोण जिन्हें हम बोलते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ संगत कोण क्या होंगे, मेरा एंगल दो जो है वो बराबर हो जाएगा एंगल छः के, उसी तरीके से मेरा एंगल एक बराबर हो जाएगा एंगल पाँच के, और आप लिख सकते हो एंगल चार बराबर हो जाएगा एंगल आठ के, और एंगल तीन बराबर हो जाएगा एंगल सात के। ये आपको कौन से पेयर बन गए, संगत कोण, संगत कोण, ठीक है। अब आगे देखो, इसी में आप आगे और क्या देख सकते हो, ठीक है, संगत कोण हो गया, कोरस्पॉन्डिंग एंगल बता दिया, ऑल्टरनेट एंगल बता दिया। अब आपका बताया वर्टिकली अपोजिट एंगल क्या होते हैं, ठीक है। वर्टिकली अपोजिट एंगल क्या होते हैं, जो आमने सामने बनते हैं, ठीक है, वो आपके क्या होते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल। जैसे यहाँ पे हम डायग्राम में देख के आप मेरे को बोल सकते हो कि एंगल वन जो है वो बराबर है एंगल थ्री के, ठीक है। अब आपके बनते हैं vertically opposite angle, vertically opposite angle जिन्हें हम बोलते हैं शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है। तो यहाँ पे आपके देखो शीर्षाभिमुख कोण मतलब आमने सामने कोण हमेशा क्या होता है, बराबर। जैसे एंगल वन किसके बराबर होगा, एंगल थ्री के, एंगल टू किसके बराबर होगा, एंगल फोर के, एंगल फाइव बराबर होगा एंगल सेवन के, और एंगल सिक्स बराबर होगा एंगल एट के। आप इसे चाहो तो प्रूव भी कर सकते हो। देखो कैसे, जैसे मैंने बताया था एंगल फोर बराबर एंगल सिक्स ऑल्टरनेट एंगल, और एंगल फोर हमारा किसके बराबर हो गया, एंगल टू के, क्यों, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। और इसके अलावा मैंने आपको कोरस्पॉन्डिंग एंगल बताया, एक होते हैं आपके क्रमागत कोण। क्रमागत कोण का जो सम है उनका सम हमेशा 180 डिग्री होता है। क्रमागत कोण मतलब क्या हो गया, जो आपकी पैरेलल भुजाएं इनके अंदर बनने वाले जो कोण हैं इनका जो सम है वो हमेशा 180 डिग्री है। जैसे एंगल थ्री और एंगल सिक्स किसके इक्वल होगा, 180 डिग्री के। एंगल फोर और एंगल फाइव किसके इक्वल होगा, 180 डिग्री। बोल सकते हैं को इंटीरियर एंगल्स हैं और इनका सम जो है वो हमेशा कितना होगा, 180 डिग्री, क्योंकि एक ही साइड बनने वाले दो कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री, अगर वो दो पैरेलल लाइंस के बीच में बन रहे होते हैं, ठीक है। अब अब मैं आपका स्टार्ट करती हूँ क्वेश्चन, ठीक है।
मैं आपको RS AGGARWAL के क्वेश्चंस कराऊंगी, जितना मैंने टॉपिक समझा है इसके ऊपर। अगर आपको कोई टॉपिक समझ में ना आए तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं उस टॉपिक को दोबारा से रिपीट कर दूंगी। अदरवाइज आप हमारी वीडियो को दोबारा से भी देख सकते हैं, ठीक है। चलो अब हम RS AGGARWAL के क्वेश्चन जो है वो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखो RS AGGARWAL में जो पहला क्वेश्चन है वो तो ये गिवन है कि एक रेखा के अंतिम बिंदु कितने हैं। मैंने पहले बताया रेखा, रेखा का कोई अंतिम बिंदु नहीं होता है, ठीक है। जैसे को ये, ये बोला एक रेखा के कितने अंतिम बिंदु, देखो रेखा, मैंने बोला रेखा का कोई अंतिम बिंदु नहीं होता। रेखा को हम चाहें तो फॉरवर्ड भी बढ़ा सकते हैं और रेखा को हम चाहें तो बैकवर्ड भी बढ़ा सकते हैं। तो इसका ऑप्शन क्या हो, आंसर क्या हो जाएगा, कोई नहीं, रेखा का कोई अंतिम बिंदु नहीं होता है। दूसरा है एक रेखाखंड के कितने अंतिम बिंदु होते हैं, तो मैंने पहले बताया रेखाखंड का मतलब क्या होगा, जैसे मैं आपसे बोलूं ड्रॉ आ रेखाखंड या draw a line segment of five centimetre, ठीक है। तो मैंने पाँच सेंटीमीटर के एक रेखाखंड फेंक दिया, यानी कि ये और एक दो, तो आपके कितने हो गए इसके दो एंड पॉइंट होते हैं रेखाखंड के, तो इसका आप क्या लिख सकते हो, दो। ये बोला एक किरण के कितने अंतिम बिंदु होते हैं, तो मैंने आपको पहले बताया किरण का एक अंतिम बिंदु होता है, बाकी हम उसे कितना ही आगे तक ड्रॉ कर सकते हैं, यानी कि किरण के कितना एक अंतिम बिंदु हो गया, ठीक है। अब ये बोला 180 से अधिक तथा 360 से कम नाप वाले कोण को कहते हैं। देखो मैंने आपको न्यून कोण भी बनाया, आपको अधिक कोण, देखो न्यून कोण मैंने आपको बताया जो आपका क्या होता है 90 डिग्री से कम, वो आपका क्या होता है न्यून कोण, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया अधिक कोण क्या होता है, जो आपका 90 डिग्री से तो क्या होता है ज्यादा, लेकिन 180 डिग्री से क्या होता है कम, वो आपका क्या होता है अधिक कोण। फिर मैंने आपको बताया बृहत कोण, ठीक है। बृहत कोण क्या होता है आपका जो है ये 180 डिग्री से तो क्या होगा ज्यादा और 360 डिग्री से क्या होगा कम, ठीक है। ये आपका होता है बृहत कोण। तो आपसे इसमें यही पूछ रहा है कि 180 डिग्री से तो अधिक है और 360 डिग्री से कम है, तो उसे क्या कहेंगे, बृहत कोण, यानी कि रिफ्लेक्स एंगल, ठीक है। हाँ अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर में क्वेश्चन फोर हो गया, सॉरी क्वेश्चन नंबर फाइव बोला 62 डिग्री के कोण का पूरक कोण कितना होगा। मैंने आपको बताया था कि दो पूरक कोण का सम हमेशा किसके बराबर होता है, 90 डिग्री के। अब एक आपको 62 दे दिया तो दूसरा निकालना कितना आसान है भाई, 90 में से तुम उसे क्या कर दोगे, माइनस कर दो, यानी कि थीटा टू कितना आ जाएगा आपका 90 माइनस 62 कितना आ गया 38 डिग्री, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला 60 डिग्री के कोण का संपूरक कोण। मैंने बताया संपूरक कोण मतलब क्या होता है, जिसमें दो एंगल का जो योग है वो कितना होता है 180 डिग्री। अब आपको दो एंगल का योग आपका कितना होता है 180 डिग्री, ये आपका होता है संपूरक कोण। अब देखो एक आपको उसने दे दिया कितना 60 डिग्री, दूसरा आपको बताना है तो निकाल सकते हो, कोई दिक्कत, क्या बोलोगे 180 degree minus 60 degree, 180 degree minus 60 degree किसके बराबर हो जाएगा 120 डिग्री, ठीक है, ओके। अब देखो उसके बाद आपसे अगले क्वेश्चन में बोल रहा है सेवंथ क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे क्या बोल रहा है, देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे ये बोल रहा है, ये question number seven, question number seven में बोल रहा है कि seventy two degree, seventy two degree और फोर्टी मिनट के कोण का आपको क्या बनाना है, पूरक कोण बनाना है। तो मैंने बताया दो एंगल का सम हमेशा किसके पूरक में किसके बराबर होता है, नाइन्टी डिग्री। तो थीटा वन आपका क्या हो जाएगा, देखो मिनट में दे रखा है तो मिनट को आपको पता है कितनी एक, एक घंटे में कितनी मिनट होती है, साठ मिनट होती है। यानी कि मैं नाइन्टी को चाहूँ तो कैसे ब्रेक कर सकती हूँ, एट्टी नाइन डिग्री और आपका साठ मिनट, उसमें से आपको क्या माइनस करना है, सेवेंटी टू डिग्री और चालीस मिनट, ठीक है। कितना आ जाएगा आपका, सेवेंटी डिग्री बीस मिनट, ठीक है, सेवनटीन डिग्री बीस मिनट आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब है क्वेश्चन नंबर एट। एट ने बोला है एक कोण अपने संपूरक कोण का एक बटा पाँच है। अब देखो अगर एक कोण मेरा थीटा वन है तो दूसरा कोण क्या हो जाएगा, वन एट्टी माइनस कितना आ जाएगा, थीटा टू, ठीक है। अब ये बोला एक कोण अपने संपूरक कोण का कितना है, एक बटा पाँच है। ये तो थीटा वन है तो इसका संपूरक कितना होगा, संपूरक कितना होगा इसका, one eighty minus theta one. देखो दोबारा समझा दूँ, ये बोला है क्वेश्चन नंबर एट में, ये बोला एक कोण अपने संपूरक कोण का एक बटे पाँच है। देखो अगर मेरा कोण है ये थीटा वन तो इसका संपूरक क्या होगा भाई, वन एट्टी में से माइनस कर दो थीटा वन, ये इसका संपूरक आ जाएगा। क्यों, अगर ये मेरा एंगल साठ डिग्री है तो इसका संपूरक क्या होगा, एक सौ अस्सी में साठ घटा दो यानी कि एक सौ बीस डिग्री घटाने पे तो आ रहा है। तो सेम हमने यहाँ पे लिख दिया कि अगर एंगल हमारा थीटा वन है तो वन एट्टी माइनस थीटा वन क्या हो जाएगा, इसका संपूरक कोण। ये बोला ये अपने संपूरक कोण का कितना है, एक बटे पाँच है, ठीक है, अपने संपूरक कितना एक बटे पाँच। अब ये दो यहाँ पे ये मल्टीप्लाई में डिवाइड में है तो उधर मल्टीप्लाई में आने के हम लिख सकते हैं फाइव थीटा वन बराबर है वन एट्टी माइनस थीटा वन, तो हम लिख सकते हैं five theta one plus theta one किसके बराबर है, वन एट्टी डिग्री, यानी कि six theta one one eighty degree. तो थीटा वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन एट्टी अपॉन में सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन और जीरो कितनी आ गई, थर्टी डिग्री। तो उसने आपसे पूछा था कि वो एंगल कितना है, तो वो एंगल कितना होगा आपका, थर्टी डिग्री। ओके, अब आगे देखते हैं, ठीक है। अब आपसे ये बोला है क्वेश्चन नंबर नाइन में, क्वेश्चन नंबर नाइन में बोला एक कोण का पूरक कोण उस कोण के बराबर है। अब देखो अगर मेरा ये कोण है थीटा तो इसका पूरक कितना हो जाएगा, पूरक में बनाता था कि दो एंगल का सम 90 डिग्री होता, अगर ये थीटा है तो इसका पूरक कितना हो जाएगा, 90 माइनस थीटा, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब आगे क्वेश्चन देखते हैं, बोला एक कोण का, एक कोण का पूरक कोण इस कोण के बराबर है, तो इस कोण मतलब बराबर है, तो अब हम क्या लिख सकते हैं, थीटा।
ये इधर माइनस है तो प्लस थीटा बराबर 90 डिग्री, तो टू थीटा किसके बराबर 90 डिग्री, तो थीटा क्या आ जाएगा 90 अपॉन में टू, तो आपका 45 डिग्री, यानी कि जो आपका एंगल है कितने का होगा 45 डिग्री। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में वो आपसे बोल रहा है एक कोण अपने पूरक कोण से 24 डिग्री अधिक है। ठीक है, अब देखो अगर कोण थीटा है तो इसका पूरक क्या हो जाएगा 90 माइनस थीटा, लेकिन उसने क्या बोला वो अपने पूरक कोण से 24 डिग्री क्या है अधिक है। ठीक है, तो अब देखो थीटा माइनस थीटा तो इधर आके क्या हो जाएगा आपका टू थीटा, 90 प्लस ट्वेंटी फोर आपके कितने हो जाएंगे वन वन फोर, तो थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन वन फोर अपॉन में टू, फिफ्टी सेवन डिग्री। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा इसका फिफ्टी सेवन डिग्री। ठीक है, अब इलेवन क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या बोल रहा है आपसे, question number eleven, question number eleven बोला है एक कोण अपने संपूरक कोण का 32 डिग्री कम है, इस कोण का माप कितना होगा। ये बोला एक कोण अपने संपूरक कोण से 32 डिग्री कम है। देखो अगर कोण थीटा है तो संपूरक यानी कि दो एंगल का सम 180 डिग्री, तो संपूरक क्या हो जाएगा 180 डिग्री माइनस थीटा। लेकिन वो बोल रहा है कि इससे कितना कम है 32 डिग्री क्या है कम है। ठीक है, कम है, तो थीटा थीटा या माइनस इधर आके प्लस यानी कि टू थीटा बराबर 180 माइनस थर्टी टू कितना हो जाएगा 148, तो आपका थीटा कितना हो जाएगा 148 अपॉन में टू, तो थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी 74 डिग्री। ठीक है, थीटा की वैल्यू 74। अब क्वेश्चन नंबर 12 देखो, 12 में क्या बोल रहा है ये, दो संपूरक कोण तीन रेशो दो के अनुपात में। पहले आपको पता चाहिए संपूरक, संपूरक का मतलब क्या होगा दो कोणों का सम 180 डिग्री। अब आपको अनुपात दे रखा उसने बोला तीन अनुपात दो, जब अनुपात हटाते हैं तो हम x लगा लेते हैं कि तीन एक्स प्लस दो एक्स किसके बराबर दे दे एक सौ अस्सी, तो पाँच एक्स किसके बराबर आ गया एक सौ अस्सी, यानी कि x की वैल्यू कितनी आ जाएगी एक सौ अस्सी बटे में पाँच, कितनी आ गई थर्टी सिक्स डिग्री। ठीक है, अब उसने पूछा है कि इनमें से छोटे कोण का माप कितना होगा, तो छोटा देखो बड़ा तीन है छोटा दो है, तो छोटे कोण का जो माप है वो कितना हो जाएगा टू मल्टीप्लाई में थर्टी सिक्स, यानी कि हम बता सकते हैं कितना जाएगा बहत्तर डिग्री। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह में बोला दिए गए चित्र में पांच किरणों द्वारा बनाए गए कोणों की संख्या कितनी है। देखो ये तो आपको काउंट करना है, पांच कोणों की संख्या बतानी है आपको कितनी बनेगी। अब देखो इसमें आपने, इसमें आपको इसने डायग्राम दिया है, ठीक है, और ये नाम दिए हैं आपको ए बी सी और ये हो गया आपका डी। ठीक है, ए बी सी डी और ई, पांच बंदे हैं, E, sorry diagram भी ठीक है, बुक में देख लेना। और ये आपका ओरिजिन हो गया ओ, ठीक है। तो आपके A B C D E तो आप बना सकते हो। देखो ए ओ बी बन रहा है, ए ओ सी बन रहा है, ए ओ डी बन रहा है, ए ओ ई, चार हो गए, ठीक है। पहले एक को बेस पकड़ के जब बनाओ, ठीक है। मैंने ए को ओ ए को बेस पकड़ के बनाया, देखो A O B, A O C, A O D, A O E, four बन गए। अब मैंने बी को बेस बनाया तो मेरा देखो, अगर मैं किसको ओ बी को बेस बनाती हूँ तो मेरा क्या बन गया, B O C, B O D, B O E, कितने बन गए, तीन। और अगर मैं बेस बनाती हूँ किसको, ओ सी को, तो आपका C O D, C O E, कितने बन गए, दो। अब आप मैंने बेस बनाया किसको, डी ओ को, ओ डी को बेस बनाया तो मेरा कितना बन गया, ओ डी ई, एक बन गया। तो देखो चार तीन सात दो नौ और एक दस, तो कितने एंगल बन जाएंगे आपके, दस, ठीक है। सिंपल कैसे काउंट करना है, पहले एक को बेस बनाओ और उससे देखो कितने एंगल बनने हैं, फिर दूसरे को बेस बनाए उससे देखो कितने एंगल बनने हैं, तीसरे को बेस बनाए उससे देखो कितने एंगल बनने हैं, फिर फोर्थ को बेस बनाया और फिर आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक एक को बेस बना के पकड़ो, ऐसे नहीं कि पहले आपने काउंट कर लिया ई ओ डी, फिर काउंट कर लिया ए ओ बी, ठीक है, फिर डी ओ बी और फिर काउंट कर रहे हो सी ओ बी, तो ऐसे कंफ्यूजन हो जाएगा। एक को बेस स्टार्ट करके स्टार्ट करो, जैसे मैं चाहे तुम चाहो तो ओ ई से स्टार्ट कर सकते हो, तो E O D, E O C, E O B, E O A, चार बन गए। फिर D O C, D O B, D O A, तीन बन गए। सी ओ बी और फिर आपका सी ओ ए कितने बन गए, दो बन गए। ऐसे ही फिर बी ओ ए आपका एक, यानी कि वही टेन ही आएंगे, ठीक है। चाहे आप ऊपर से करो चाहे नीचे से, लेकिन बेस पहले एक बेस पकड़ो, फिर उससे ऊपर, फिर उससे ऊपर आपको बनाते जाना है, ठीक है। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है हमारा, ठीक है। Question number fourteen, question number fourteen ये बोला है दी गई आकृति में ए ओ बी एक सरल रेखा है। देखो ये आपको हमें दे रखा है कि इसने बोला है कि ये ए ओ बी एक सरल रेखा है और ए ओ सी, ठीक है, ए ओ सी आपको उसने दे दिया कितना, सिक्सटी एट डिग्री, ठीक है। देखो ये आपको एक रेखा दे रखी है ए ओ बी और ए ओ सी दे रखा है सिक्सटी एट डिग्री। आपसे पूछ रहा है कि बी ओ सी बताओ कितना होगा। तो देखो ये एक सरल रेखा है, मैंने आपको बताया था एक सरल रेखा पर बढ़ने वाले जितने भी एंगल होते हैं उन सबका सम कितना होता है, वन एटी डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे दो एंगल बनने हैं, यानी कि आप लिख सकते हो angle A O C plus angle B O C किसके बराबर होगा, वन एटी डिग्री की। ए ओ सी दे रखा है आपको सिक्सटी एट डिग्री, बी ओ सी दे रखा है एक्स डिग्री, तो वन एटी डिग्री। एक्स की वैल्यू आप निकाल सकते हो, वन एटी माइनस कर दो सिक्सटी एट इक्वल टू कितना जाएगा, एक सौ बारह डिग्री, ठीक है। ये आपका हो जाएगा सी, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ठीक है। इसमें बोला दी गई आकृति में ए ओ बी एक सरल रेखा है, A O C three x plus twenty है, B O C four x minus thirty six है, तो आपको एक्स का मान निकालना है। इसमें बोला इसमें ए ओ बी एक सरल रेखा है, ए ओ बी एक सरल रेखा है, और ये आपका इसने इसको भी इसने आपका क्या माना है, सी माना है, ठीक है, और ये हो गया आपका सी, ठीक है। इसमें आपको बोला ए ओ सी दे रखा है थ्री एक्स प्लस में ट्वेंटी डिग्री, और बी ओ सी आपको दिया उसने four x minus thirty six degree, ठीक है। अब देखो ये सरल रेखा है, मैंने बताया था एक सरल रेखा पर बनने वाले सभी एंगल का योग वन एटी डिग्री होता है। तो आपके दो बन रहे हैं थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी और आपका क्या बनना है फोर एक्स माइनस थर्टी सिक्स, इनका सम कितना हो जाएगा वन एटी डिग्री। थ्री एक्स और फोर एक्स कितना जाएंगे सेवन एक्स, थर्टी सिक्स और ट्वेंटी कितना जाएगा minus sixteen degree equal to one eighty. तो सेवन एक्स बराबर क्या हो जाएगा वन एट्टी प्लस में कितना हो जाएगा सिक्सटीन, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन नाइन्टी सिक्स अपॉन में सेवन, इसे कट कर देना, कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट डिग्री। तो आपकी जो एक्स की वैल्यू है वो कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट डिग्री, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ठीक है। आज के लिए इतना ही बहुत है, ठीक है। आगे के जो क्वेश्चंस हैं वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। मैंने आपको RS AGGARWAL के क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक करा दिया है, उसके अलावा मैंने आपको रिवाइज करा, मतलब अभी से बेसिक है तो आप ऐसा ना सोचे मैम कितना इजी करा रहे हैं, ऐसा तो पेपर में आता ही नहीं है। ऐसा नहीं है बेटा, जो आपके जैसे RRB NTPC है, मतलब जो आपका रेलवे ग्रुप डी है उसमें आपसे ऐसे ही इजी इजी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उसके अलावा लेवल बढ़ेगा भी, तो मेरी फर्स्ट क्लास है, मैं आपको इसमें लगभग फाइव टू सिक्स क्लास कराऊंगी GEOMETRY में, जिसके आपके सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है। एक बार आप वीडियो को दोबारा से देख लीजिएगा, उसमें आपको पता चल जाएगा मैंने आपको क्या-क्या पढ़ाया है, ठीक है। थैंक यू। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।